मैं हूँ आपके साथ शुत्रिश्र वास्ताव और सीधे जैसे प्यांका ने बताया क्योंकि वो जैपुर में बिजेपी मुख्याले के सामने खड़ी है और साफ तरपर ने बताया कुछ ही घंटों का इंतिजार है और यह जो आप पीसे कुर्सी देख रहे है जिस पे कॉश्टन मार्क लगा हुआ है कि इस पे कौन विराज मान होगा सस्पेंस अभी भी बरकरार है लेकिन यह सस्पेंस तीन तारिक से जब से परिणाम गोशितु है बिजेपी के तब से उसके बाद से ही इस गदी पर कौन बैठेगा पाल साल का नित्त कौन समालेगा दो हजार चौबीस में इस गदी पर जो विराज मान होगा उसका इफेक्ट कैसा दिखेगा वो भी सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि बिजेपी ऐसी पार्टी मानी जाती है जहां पर एक और बड़ी खबर आपको बता दे कि राजना सिंग सुभा 11 बजे आई जी आए एएपोर्ट से होंगे रवाना बड़ी खबर नए सीम पर फैसला हाज होगा जापर तीनों पर वेक्चक आज जैपूर एएपोर्ट से दिल्ली से रवाना होगे दिल्ली से स्पेशल एयर आज मान होगा बिजेपी की तरफ से कौन या एंपी की तरफ पर इस बार भी मद्प्रदेश में भी खेला किया जाएगा क्या दो डिप्टी सीम उतारे जाएंगे कौन होगा विधान सभा अध्यक्ष इन सब पर सेस्पेंस अभी तक बरकरार है लेकिन सेस्पेंस बरकरार जरूर है लेकिन टॉप मनेजमेंट पहले से डिसाइड करके बैठा है कि किसको इस बार राजस्थान में उतारना है क्योंकि शोशल इंजिनिरिंग और क्रोनोलाजी जो बिजेपी की है वो टॉप मनेजमेंट समझता है नीचे कुछ भी बाते हो लेकिन टॉप मनेजमेंट य उतारा गया और जो कि संग के एक संग और पार्टी दोनों का निर्टुत्व कर सकते हैं उसी तरह मद्प्रदेश में भी हमने देखा कि मोहन यादव को टारा गया जो कि ओवी सी समाँ से आते हैं तीन बार से विधायक रहे हैं संग के एक अच्छे कार्यकरता मानेगा है उ हो सकता है राजस्तान में भी संग और जो पार्टी का नित्त्व कर सके उसको ही उतारा जाए हो सकता है जनरल और स्टी स्टी तीनों के कॉंबिनेशन को उतार कर इस बार मिला कर इस बार सीम और दो डिप्टी सीम बनाए जाए तो तमाम देखे नाम इसमें है इस रेस में तमा क्योंकि रवीवार से ये बोला जाते है रवीवार सोम वार मंगवार लेकिन अब वो घड़ी आ गई है कुछ घंटे का काउंटाउन भी हम आपको दिखा रहे है न्यूज 18 राजस्थान के टीवी स्क्रिन पर कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री पाच घंटे 42 मिनट 55 सिकन हर एक पल जैसे जैसे घड़ी की सुई टिक टिक करके आगे बलड़ी है वैसे वैसे जो भी सीम की रेस में शामिल था वो उसकी धड़कने बढ़ती हुई नजर आ रही है तो सीम पर लगता है सिस्पिन्स आज खत्म होगा नए सीम पर आज फैसला लिया जाएगा विजेपी विदायक दल की बैटक काज होगी विदायक दल की बैटक में लगेगी मुहर बिजेपी परवेक्षक और राजना सिंग आज जैपूर आएंगे राजना सिंग सरोश पांडे विनोत पांडे जैपूर पहुचेंगे जिनको परवेक्षक के तौर बतारा गए सुबा ग्यारा बज़े आई जी आई एरपोर्ट से रवाना होंगे और दिल्ली से स्पेशल से रवाना किये जाएंगे 11 बच के 45 मिनट पर जैपूर एरपोर्ट पहुचेंगे राजना सिंग और एरपोर्ट से सीरे होटल ललित जाने का कारकम है दोपार 12 बच के 5 मिनट से 3 बच के 45 मिनट तक होटल ललित में रहेंगे मौजूद और 3 बच के 45 मिनट पर होटल से 4 प्रदेश कार्याले पहुंचेंगे और 4.30-6.00 तक भाज़पा विधायक दल की बैटर करेंगे और शाम 6.30-6.00 बिजेपी आफिस से रवाना होंगे राजना सिंग, शाम 7.00 बिजेपी अफिस से रवाना होंगे तो ये हमने आपको तावर तोर कारक्राम बताए लेकिन सीध तोर पर ये भी देखना पड़ेगा कि बिजेपी इस बात करें तो ये तस्वीरे खुद बया कर रही है कि किस तरीके से इस वक्त बिजेपी प्रदेश का रियाले में हलचल तेज हो गई है कैमरा मैंन से कहूंगी कि एक बार जरा से घुमा कर कैमरा ये तस्वीरे दिखा किस तरीके से इस वक्त गहमा गहमी का महौल दिखाई दे रहा है और हलचल काफी तेज है कुछी समय में यहाँ पर तीनों परविक्षक पहुचेंगे और विधायक दल की बैठक होगी नम निर्वाचित 115 विधायक बिजेपी के यहाँ पर कुछी समय में पहुचेंगे और यही है कि अगला मुख्यमंत्री राजस्थान का कौन होगा और इसका जवाब कुछी समय में लोगों को मिलने वाला है और इसका जवाब सबसे पहले नियूज 18 राजस्थान पर आपको दिखाएंगे कि कौन होगा राजस्थान का मुख्यमंत्री क्योंकि कई नाम रेस में आगे चल रहे हैं जिन में वसुंदरा राजे से लेकर अब सीपी जोशी का नाम भी जुड़ चुका है कि इंद्रे जलशक्ती मंत्री गजिन सिंग शेखावाद साथ ही साथ कई और ऐसे नाम है जो रेस में आगे हैं लेकिन माना ये जारा इश्रूती जैसा कि मध्य प्रदे उसके और से दवा ये किया जा रहा था कि इस बार हम रिवास बदल देंगे पर कॉंग्रेस ऐसा कर नहीं पाई और बीजेपी सत्ता में आ चुकी है और जैसे ही विधायक दल की बैठक शुरू होगी हम लगातार अपडेट भी आपको यहां से दिखाते रहेंगे श्रूती कि विधायक दल की बैठक में चल क्या रहा है विधायकों के मन में क्या है ये भी जानने की कोशिश करेंगे जैसे जैसे यहां पर विधायक पहुँचने शुरू होंगे उनसे बाचीत करेंगे क्योंकि सबसे ज़ादा महत्वपून यही है और सौरभ ग्रियस्ती सहयोगी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आज दिन में हमारे मानी परिवक्षक यहां पहुंच जाएंगे राजस्तान में उसके बाद पार्टी कारले पहुंच रहेंगे पार्टी कारले में विधायक दल की बैठक होगी और उसके बाद आगामी सारी प्रक्रातिया हो जाएगी और आप जैने ठीक कहा कि पांच प्रफॉर्मुला चतितगर में नया फॉर्मुला राजस्तान के लिए भी कोई अलग का फॉर्मुला कि वही फॉर्मुला ताइक यह देखे यह तो शाम को पांच बुद पता लगेगा आप और हमें सब साथ बता लगेगा अच्छा क्या संकेत मिलें आपको उपर से की वि विधायक दल की बैठक में सामना आएगी कि पार्टी ने क्या टेक किया है और वो पांच बेर तक सारी स्थित्या असपश्टो जाएगा आपकी बुमिका को लेगकर भी लगारता चर्चा है क्योंकि जो केंद्र है उनके बारे में का जाता है कि संगठन में जो वेक्ती बह जाती है इसे में आपके नाम की बहुत अंदर खाने बहुत जबर्दस चर्चा अभी फिलाज चल रही है मैंने कहीं सुनी मेरे जो दाइक तो था मुझे पार्टी ने दिया मैंने प्रयास किया कि मैं इमानदरी से उसका निर्वन कर चुको और मुझे मैंने पहले दिन सवा लिए कि आप सी स्टेंटमेंट जब पूचा गया था दिली से सब आप बाहर निकल लिए तो आपने कहा कि मैं सी अम रेस में नहीं हूँ लेकिनसिगे से पीर में पूछ हैंगि आपने कहा था कि आप इस मे नहीं है पहले दिन से का था और अभी भी कहा रहा हूं जो भी बनता ए उसे कितनी दर पहले संकेत दिये जाते हैं पहले प्रदेश अज्ञेक शिक पास संकेत आता है या भी आप तयार हो जाई है या या मुट्चय मंत्री बनने जा रहे हैं यह उस बाठक में ध्यान मा आया या लेकिन सौरब अभी आप वहाँ पर और कौन-कौन से नेता है या जो बड़े चेहरे है कोई और भी है सीपी जोशी की अलामा क्या महाँ पर? अभी कोई नेता यहाँ पर नहीं है बीजेपी प्रदेश अद्यक शीपी जोशी अभी जो है वो बहार आए हैं सुबह से वो तमाम व्यवस्ताओं में किस प्रकार की व्यवस्ता है उसको लेकर सक्री थे चुकि परिवेक्षक जो है वाने विदायक दल की बैठक जो होनी है तो उन तमाम तैयारियों में थे पूजा अर्चना में भी वो लगातार व्यस्ताओं थे तो कहसे कि वह अभी देख सकते का अब पूरी तरह से व्यस्त है और इस पूरी प्रक्रिया चुकि आज बहुत बड़ा दिन है उनके लिए भी इसलिए आज से बड़ा दिन है क्योंकि ये पूरी संभावना है व्यक्त की जा रही है कि अगर राजस्तान में केंद्री नेतरत्व चोकाने वाला फैसला लेता है तो सीपी जोशी जो है वो कह सकते हैं बहुत बड़े दावेदार है और कहा जा सकता है कि सीपी जोशी जो है वो अगले मुख्यमंत्री जो है वो राजस्तान के हो सकते हैं ये पूरी संभावना है वो व्यक्त की जारी लेकिन चुकि बीजेपी की खास बात ये है कि बीजे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जाने ही जाते हैं अपने ही रिकॉर्ड तोड़ने के लिए तो ऐसे में कुछ भी कहना फिलाल जल्दबाजी होगी और सिर्फ इंतजार करना होगा कुछी समय में जब तीनों परवेक्षक यहां पर पहुचेंगे बिजेपी प्रदेश का रेले में इस वक्त हम मौझूद है तो यहां से भी अपडेट आप तक पहुचाएंगे क्योंकि विधायक दल की बैचक यहीं से होने वाली है और विधायकों से भी एक एकर जानेंगे कि आखिर उनके मन में क्या चल रहा है श्रूती बात बिल्कुल सही कही है प्रयांका क्योंकि मद्ध प्रदेश के बॉर्डर को जरूर राजस्थान टच करता है लेकिन बिजेपी जैसा बार-बर बता रही है बिजेपी शौकाने वाली पार्टी है उसके डिसिजन स्टॉक मनेजमेंट को ही पता रहते है बाकी किसी को नहीं पता रहता है लेकिन जो CM race में शामिल है उनके धड़कनों के साथ 115 और जो विधायक है उनके अलावा उनकी भी धड़कने बढ़ी हों क्योंकि किसी को भी चूज और पिक किया जा सकता है अब ब्रात अगर CP जोशी की हम करें उनके reaction की तो आज की मुस्कुराइट वाकई कुछ अलग थी लेकिन एक silent भी था एक ठहराव भी था उनके expression में इसका मतलब कि उनको decision पता चल गया है लेकिन एलान तो जब top management करेगा तभी पता चल पाएगा कि इस आखिर गदी पर अगर हम बात करें तो आमिश्या के उस